हेलो एवरीवन, क्लास इलेवेंथ के फिजिक्स के लेक्चर में आज हम लोग कुछ डिफरेंट यूनिट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। पिछली बार हम लोगों ने डिफरेंट मेजरमेंट सिस्टम पढ़े थे, M K S, F P S, S I और भी सब चीज़ें पढ़ी हैं हमने। तो डिफरेंट मेजरमेंट सिस्टम के बाद हम डिफरेंट यूनिट्स को पढ़ना है। तो डिफरेंट यूनिट्स में मात्रकों में जैसे पहले मात्रक हम लोग आज लंबाई के मात्रक, फिर भार के मात्रक, द्रव्यमान के, और उसके बाद हम लोग फिर समय के मात्रक देखेंगे। तो इसमें देखिए आज जो लंबाई के मात्रक में लंबाइयाँ कई तरीके की होती हैं नापने के लिए, तारों की तारों की यहाँ से यहाँ से तक की दूरी, या सूर्य की दूरी यहाँ से कितनी है, या फिर आप परमाणु का आकार कितना है, छोटे जीव जीवाणु जो होते हैं, वायरस होते हैं, उनके साइज़ कितने होते हैं। तो डिफरेंट यूनिट सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है कि जब आप ज़्यादा दूरी की चीज़ें नापते हैं तो आपको बड़े मात्रक की ज़रूरत पड़ती है, जब आप छोटी दूरियाँ नापते हैं तो आपको छोटे मात्रक की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप डेली लाइफ में आप यूजुअल जानते हैं कि कुछ मात्रक जैसे मीटर होता है, एक सेंटीमीटर होता है, मिलीमीटर होते हैं। तो आपके लिए मीटर आप किलोमीटर भी सुना होगा कि आप एक शहर से दूसरे शहर में जाते हैं तो आप किलोमीटर सिस्टम का यूज़ करते हैं कि जैसे आपको दिल्ली जाना है तो दिल्ली यहाँ से टू फिफ्टी किलोमीटर समथिंग है, या लखनऊ भी टू फिफ्टी किलोमीटर समथिंग है, तो आप किलोमीटर में बोलते हैं। जब आप कपड़ा खरीदने जाते हैं तो कपड़ा आप मीटर में लेते हैं कि दो मीटर या डेढ़ मीटर जो कपड़ा चाहिए होता है आपको। जब आप कोई और छोटी चीज़ खरीदते हैं तो आप सेंटीमीटर में बात करते हैं, जब आप कोई और से छोटी जाते हैं तो मिलीमीटर में बात करते हैं। और तो आज हम देखते हैं जैसे और भी छोटी यूनिट्स क्या क्या हैं। तो इसमें जो सबसे पहली यूनिट छोटी आ रही है वो है माइक्रॉन। हमने मिलीमीटर तक बात करी, मिलीमीटर एक छोटी यूनिट होती है। तो मिलीमीटर से आगे हम बढ़ते हैं तो हमको जो एक यूनिट यूज़ करते हैं मोस्ट यूजली वो होता है माइक्रॉन। तो माइक्रॉन क्या होता है, माइक्रॉन बहुत लंबाई का छोटा मात्रे का है और एक माइक्रॉन में ten to the power minus six metre होता है। कितना? Ten to the power minus six. जबकि एक मिलीमीटर में कितना होता है? Ten to the power minus three. यानी ये जो मात्रक है माइक्रॉन वो एक मिलीमीटर का भी एक हज़ारवां भाग है, एक मिलीमीटर का भी एक हज़ारवां भाग है, या एक मीटर का दस लाख हिस्सा, एक मीटर का दस लाखवां हिस्सा कहते हैं एक माइक्रॉन को। यानी एक को आप दस लाख से डिवाइड करेंगे तब आपको एक माइक्रॉन मिलेगा। यानी एक मीटर का स्केल है, अगर आप उसके दस लाख पीसेस करेंगे बराबर बराबर तो एक पीस की लंबाई कितनी होगी? वन माइक्रॉन। तो this is the very short unit of length. Next unit आती है नैनोमीटर। अक्सर आप लोगों ने वर्ड सुना होगा nano, nano technology, nano car वगैरह वगैरह, नैनो। तो इसमें जो नैनो आता है वो nano stands for mostly for nine. जैसे याद रखने का तरीका है, जैसे वन नैनोमीटर is equal to होता है ten to the power minus nine metre. देखिए बॉक्स में लिखा हुआ one N M, N for nano, M for metre. One nanometre is equal to ten to power minus nine metre. यानी आप फिर समझ जाइए कि एक के नीचे अब जब एक को आप डिवाइड करेंगे तो करीब जो दस लाख थे, दस लाख के अगर तीन ज़ीरो और आ जाएँगे, यानी तीन ज़ीरो और आने का मतलब है लगभग एक करोड़, दस करोड़, एक अरब एक अरब से डिवाइड करना पड़ेगा आपको, तब आपको एक नैनोमीटर मिलेगा, यानी एक माइक्रोन से भी एक हज़ार गुना। ये छोटी यूनिट है। उसके बाद आते हैं एंगस्ट्रॉम। तो एंगस्ट्रॉम भी लंबाई का और छोटा मात्रक है। एंगस्ट्रॉम मैं आपको बता दूँ, एंगस्ट्रॉम में one angstrom is equal to, angstrom को अक्सर ए से शो करते हैं। देखिए इसमें नीचे इन्होंने शो किया शो किया कैपिटल ए के ऊपर एक डिग्री का साइन बना रखा है। तो ये एंगस्ट्रॉम का प्रेजेंटेशन का तरीका है। And one angstrom is equal to ten to the power minus ten metre होता है। जैसे वन नैनोमीटर में ten to power minus nine है, वन एंगस्ट्रॉम में ten to the power minus ten metre होता है। एंगस्ट्रॉम अक्सर जो पार्टिकल्स होते हैं, जैसे परमाणु परमाणु का साइज़ या परमाणु से निकलने वाले तरंग दैर्ध्य जो होती हैं, उनका यूनिट सिस्टम होता है लंबाई का। तो ये एक यूनिट सिस्टम मतलब यूनिट है, इनको याद रखने की ज़रूरत है आप लोग को। तो ये तीन मैंने भी बताया, छोटी दूरी के मात्रक माइक्रोन, नैनोमीटर एंड एंगस्ट्रॉम, इन्हें आप ध्यान में रखिए। अब कुछ बड़ी दूरियों के मात्रक की बात करते हैं, जैसे बड़ी दूरियाँ में आता है कुछ, जैसे आप एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स हैं, सपोज सपोज मून है, सन है, स्टार्स हैं, इनकी दूरी अगर नापनी है तो क्या यूज़ करते हैं। तो इसमें जो पहला यूनिट आ रहा है वो है astronomical unit. Astronomical unit. Now सूर्य के केंद्र से पृथ्वी के केंद्र के मध्य की औसत दूरी को एक खगोलीय मात्रा कहलाती है। यानी जो पृथ्वी का केंद्र है, पृथ्वी की अपनी रेडियस है, पृथ्वी का अपना साइज है बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर समथिंग इसका मतलब डायमीटर है। तो इसके सेंटर पे आप जा सकते हैं। इसका सेंटर से, इसके सेंटर से सन के सेंटर तक की जो डिस्टेंस है उसे एक खगोलीय मात्रा कहते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं one astronomical unit. And one astronomical unit is equal to one point four nine six into ten to the power eleven metre. तो ये वो लेंथ है जो पृथ्वी केंद्र से सूर्य के केंद्र तक की दूरी है। एग्जैक्टली नहीं है लेकिन लमसम, और ये दूरी जो होगी वो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के बराबर है। ठीक है, तो और अप्रॉक्स में 1.5 इसे पढ़ लेते हैं हम लोग, 1.5 point five into ten to power eleven. Exact value कितनी है, 1.496। इसके बाद आता है प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष बहुत ही स्पेशल यूनिट है बड़ी दूरियों के मात्रा की, तो इसे बहुत अच्छे से पढ़ना है। और इसके नाम से आपको बता दूं, इसको याद रखने का तरीका यही है कि एक प्रकाश वर्ष यानी प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को ही एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को ही एक प्रकाश वर्ष की दूरी कहते हैं। अब प्रकाश कितनी दूरी चलेगा एक वर्ष में, तो दूरी निकालने के लिए सबसे बेसिक तरीका ये है कि दूरी बराबर चाल गुणा समय। और चाल यहाँ पे प्रकाश की कितनी होती है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। और एक वर्ष में समय कितना होता है, तीन सौ पैंसठ दिन। तीन सौ पैंसठ दिन को आप सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो आप देखिए नीचे जो एक कैलकुलेशन करी गई है फॉर्मूले में आता है एक प्रकाश वर्ष बराबर जो फॉर्मूला दिया हुआ है, तो उन्होंने सारी वैल्यू लगाई है।
नीचे देखिए सेकंड लास्ट लाइन में सेकंड लास्ट लाइन में दिया हुआ है three into ten to power eight this the speed of speed of light and उसके बाद थ्री सिक्सटी फाइव के टू ट्वेंटी फोर से सिक्सटी से सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया गया है, क्योंकि तीन सौ पैंसठ दिन को सेकंड चेंज करना है। तो इतना कैलकुलेशन करने के बाद आपको कितना मिला? Nine point four six one into ten to power fifteen metre. So this is the value of one light year. तो वन लाइट ईयर में कितना डिस्टेंस होता है? इतना। That is that is a very huge amount, ten to power fifteen metre, बहुत ज़्यादा है ये। तो ये बहुत बड़ी दूरी होती है, क्योंकि प्रकाश की चाल बहुत बहुत ज़्यादा होती है। वैल्यू आपके सामने दी हुई है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में ये तीन लाख किलोमीटर चला जाता है। यहाँ मीटर में है, लेकिन मैं आपको बताऊँ, एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर लेती है लाइट। एक सेकंड में तीन lakh kilometre. Radius of earth कितना है? छः हज़ार चार सौ किलोमीटर, और फुल डायमीटर ले लेंगे बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर, यानी और बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर की एक अर्थ, और आप तीन लाख किलोमीटर जा रहा है एक सेकंड में, तो इसको आप अगर कैलकुलेट करके देखोगे तो एक सेकंड में जो लाइट होगी वो लगभग लगभग ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी सेवन अर्थ क्रॉस कर सकती है। आप एक रफ कैलकुलेशन में बता रहा हूँ आपको, तो ये अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है। वेल, इसके बाद हम कुछ अलग टॉपिक पे चलते हैं। तो उसमें आ रहा है हमारे जैसे द्रव्यमान के मात्रक हैं। द्रव्यमान के कुछ मात्रक आप लोगों ने पढ़े होंगे, फिर से आप अपने पास रिवाइज करके रखिए। क्विंटल, किलोग्राम, मीट्रिक टन, ये सब आपके सामने दिया हुआ है यहाँ पे, इन्हें आप ध्यान में रखिए। ये द्रव्यमान के बड़े मात्रक हैं। समय के मात्रक फिर से वही, जैसे मिलीमीटर होता है वैसे मिली सेकेंड होता है, जैसे माइक्रोमीटर होता है वैसे माइक्रो सेकेंड होता है। इसमें one sec is equal to दिया हुआ है ten to power minus eight second. One nano second is equal to, फिर से देखिए नैनो के साथ नाइन आ रहा है, ten to power minus nine. Pico, pico is stands for twelve, तो यहाँ पे आ रहा है one pico second is equal to ten to power minus twelve second. तो ये कुछ यूनिट सिस्टम है समय के, इन्हें आप ध्यान में रखिए, नोट करिए। समय के बड़े मात्रक आप जानते हैं, सेकंड है, मतलब एक घंटा, one hour, one day, one year, ये सब नॉर्मली बड़े मात्रक में आते हैं, तो कोई नई बात नहीं है इसमें। इसके बाद चलते हैं, यस, कुछ इम्पोर्टेंट प्रेजेंटेशन जो हम लोग प्रीफिक्स लगाते हैं, तो, तो जैसे ये हैं, जैसे आप मीटर के आगे मिलीमीटर लगाते हैं, मिलीमीटर जो स्टैंडर्ड यूनिट हो गया मीटर, अब मीटर के आगे जो मिली लगाते हैं तो दैट इज़ अ प्रीफिक्स, इसे बोलते हैं उपसर्ग। तो ऐसे डिफरेंट प्रीफिक्स होते हैं जिसे लगा के हम डिफरेंट यूनिट्स बना सकते हैं। जैसे आप डेसीमीटर समझते हैं, सेंटीमीटर, इधर देखिए राइट साइड में डेसी, सेंटी, मिली, ये सब क्या होते हैं, प्रीफिक्स होते हैं। तो इनको लगा के आप डिफरेंट मतलब यूनिट्स में छोटी यूनिट्स बना सकते हैं, बड़ी यूनिट बना सकते हैं। तो यह यहाँ पे ये राइट साइड में जो दी हुई है छोटी यूनिट बनाने का है, तो सेंटी ऊपर सबसे पहले डेसी है, डेसी आप लगा देते हैं। तो एक मीटर में एक एक मीटर में दस डेसीमीटर होते हैं, ठीक है? एक सेंटीमीटर में तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, एक मीटर में एक हज़ार मिलीमीटर होते हैं तो एक हज़ार के लिए ten to power minus three, micro ten to power minus six, nano ten to power minus nine, pico ten to minus twelve, femto या फर्मी कहते हैं इसे ten to minus fifteen, atto ten to power minus eighteen. तो ये डिफरेंट प्रीफिक्स हैं, ऐसे ही बड़े यूनिट्स के लिए ये कुछ है यहाँ पे, जैसे ये हुए exa ten to power eighteen, फिर नीचे चलिए peta ten to power fifteen, tera, giga nine, यहाँ पे बड़े में चलना है, यहाँ पे प्लस में है। देखिए नैनो में और गीगा में अंतर क्या है, नैनो होता है माइनस में नाइन और गीगा है प्लस में nine. Mega ten to power six, micro में टेन टू पावर माइनस सिक्स होता है, mega ten to power plus six, kilo, hecto और deca. Well these are some prefixes, so आप इन्हें ध्यान में रखिए। प्रीफिक्स अक्सर यूज़ होते हैं और कुछ नए नए प्रीफिक्स इसमें आए हैं तो आपको ध्यान में रखने चाहिए ताकि आगे की स्टडी आपके लिए आसान हो जाए। वेल, आज के केस में हम लोग इतना रखते हैं, हम लोगों ने यहाँ पे डिफरेंट यूनिट सिस्टम पढ़े हैं और डिफरेंट काफ़ी सारे ये प्रीफिक्स वगैरह आए हुए हैं। इन्हें आप अच्छे से रिवाइज़ करिए, अपने साथ रखिए और इन्हें मतलब बार बार प्रैक्टिस करिए। और ज़्यादा इनके लिए आप डिफरेंट अपने जब आप फिजिक्स में पढ़ते हैं डिफरेंट टॉपिक्स तो उसमें ये अक्सर यूनिट्स आती हैं और स्वतः फिर धीरे धीरे ये याद होती जाती हैं। तो मेन तरीका ये है कि आप अच्छे से पढ़िए, एक बार अपने पास नोट कर लीजिए और देखिए अपनी पुरानी किताबों में कहाँ कहाँ यूनिट्स यूज़ हुई हैं, तो धीरे धीरे आप इसके साथ यूज़ टू हो जाएंगे अपने आप से। कोई स्पेशल ये नहीं कि आप इसे रट्टा मार के याद कर रहे हैं, कोई ऐसा रटना नहीं है, केवल समझना है इनको कैसे स्टैंड्स करते हैं और कैसे ये आते हैं। तो ये बहुत ही ईजिली आपके दिमाग में फिर धीरे धीरे सेट होते जाएंगे, अरेंज हो जाएंगे दिमाग में। कोई एक्स्ट्रा टेंशन स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, केवल जो लेक्चर में बताया गया उसे नोट करिए, पढ़िए, रखिए और उसे एक दो बार रिवाइज़ कर लीजिए। वेल फ्रेंड्स, इसमें आज आप इतना ही रखते हैं, आप लोग इसे अच्छे से पढ़िए और नोट्स बनाइए। कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। कोई भी क्वेश्चन हो अरेस्ट करिए, पूछिए वहाँ पे, मैं होपफुली वही आंसर देता हूँ। और फिर मिलते हैं, तब तक next section. Okay, bye bye.